अपने चैनल Sarkari naukari में शिक्षक भर्ती में वे अभ्यर्थी जो शिक्षा मित्र का ऑप्शन चूज नहीं कर पाए थे, उन अभ्यर्थियों के लिए एक आदेश जारी हो गया है। जो लोग उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से बाहर हो जा रहे थे, मात्र ऑप्शन न होने की वजह से, यह केवल और केवल जिम्मेदारों की कमी की वजह से ऐसा हुआ था, जिसमें अभ्यर्थी परेशान थे। तो आइए देख सकते हैं, यहाँ पे एक लेटर है जारी हुआ है। प्रेषक यहाँ पे देख सकते हैं, भेजने वाले सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज, और उन्होंने लेटर सचिव बीएनपी को दिया है। इसमें जो सब्जेक्ट है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पर सब्जेक्ट है कि रेगुलर बीटीसी एवं विशिष्ट बीटीसी प्रशिक्षण प्राप्त जो शिक्षा मित्र हैं उन्हें उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में शिक्षा मित्रों की सूची में शामिल किया जाए। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ लेटर हम पूरा पढ़ देते हैं। महोदय, कृपया उपयुक्त विषय श्री अभय कुमार सिंह, प्रदेश अध्यक्ष शिक्षा मित्र शिक्षक संघ उत्तर प्रदेश के पत्र दिनांक बारह जून दो हज़ार बीस माननीय मंत्री बेसिक शिक्षा यानी कि सतीश द्विवेदी जी की बात हो रही है, उत्तर प्रदेश सरकार को संबोधित के माध्यम से इस कार्यालय को प्राप्त करने का संदर्भ लेने का कष्ट करें। जो रेगुलर बीटीसी एवं विशिष्ट बीटीसी प्रशिक्षण प्राप्त शिक्षा मित्र हैं उन्हें उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में शिक्षा मित्र की सूची में अविलंब शामिल किया जाए। इसी के संबंध में लेटर लिखा गया है और उक्त पत्र को मूल रूप से संलग्न कर इस अनुरोध के साथ प्रेषित किया गया है और इस प्रकरण में नियमानुसार कार्यवाही करने का कष्ट करें। यहाँ अनिल कुमार आप देख सकते हैं, उप सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज द्वारा ये वर्णित है। तो देख सकते हैं ये जो लेटर जारी किया गया है ये शिक्षा मित्रों के संबंध में ये लेटर लिखा गया है और काफ़ी उन लोगों को इससे राहत मिल गया है। ऐसे में शिक्षा मित्र काफ़ी परेशान थे, इस वैकेंसी से वो बाहर हो जा रहे थे अनायास ही। तो ऐसे में ऑनलाइन आवेदन लेते समय शैक्षिक योग्यता का ऑप्शन न होने से चयन प्रक्रिया से बाहर हुए थे। तो इसी शिक्षा मित्रों को दूसरी चयन सूची में शामिल करने का संबंध आदेश जारी हुआ है, क्योंकि आप जान ही सकते हैं कि दूसरी चयन सूची का मतलब ये नहीं है कि सेकंड ही, दूसरी चयन सूची का मतलब है कि चयन सूची तो, तो आ चुकी है। अब दूसरी चयन सूची जब निकलेगी, जब बनाई जाएगी या इसे संशोधित किया जाएगा, तो उनमें उन शिक्षा मित्रों का भी नाम होगा जो लोग ऑप्शन न होने की वजह से बाहर हो गए थे। तो यूपी गवर्नमेंट के जो अधिकारी थे उनसे हुई गलती की वजह से भारांक नहीं मिल पाया था। ऐसे में काफ़ी सैकड़ों संख्या में अभ्यर्थी जो शिक्षा मित्र अभ्यर्थी वो बाहर हो रहे थे। के साथ ही साथ डॉक्टर सतीश द्विवेदी को भी ट्वीट किया गया है। तो तमाम संख्या में अभ्यर्थी इससे लाभान्वित होंगे। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।